हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे Reserve Bank Of India की तरफ से आई हुई वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, इसमें इंडिया सेंट्रल बैंक की तरफ से वैकेंसी आई हुई है, जिसकी NOTIFICATION 28 जनवरी 2021 को आ गई थी। दोस्तों दोस्तों यहाँ पे RBI में 322 वैकेंसीज़ के लिए पोस्ट आई हुई हैं दोस्तों, जिसमें से Office Grade B के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं। तो दोस्तों, बात करें इसकी इंपॉर्टेंट डेट की, तो इसमें दोस्तों इसके ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करने की स्टार्टिंग डेट 28 जनवरी 2021 की है एंड इसके ऑनलाइन फॉर्म को सबमिट करने की लास्ट डेट 15 फरवरी 2021 की रखी गई है। यानी कि दोस्तों आप इसके फॉर्म को 15 फरवरी 2021 तक सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें तीन पेपर होंगे, जिसमें से फर्स्ट पेपर 6 मार्च 2021 को लिया जाना है एंड इसमें DEPR and DSIM में paper second and paper third यहाँ पे 31 मार्च 2021 को लिया जाना है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे वैकेंसीज़ को डिटेल से देख लेते हैं कि इसमें किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज़ रखी गई हैं। तो दोस्तों यहाँ पे officer in grade B D R general के लिए दोस्तों 270 वैकेंसीज़ रखी गई हैं and officer in grade B D R D E P E R के लिए दोस्तों यहाँ पे उन्नीस उनतीस वैकेंसीज रखी गई हैं and officer in grade B D R D S I M के लिए दोस्तों यहाँ पे 23 वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों बात करें इसमें एप्लीकेशन फ़ी की कि इस वैकेंसी में एप्लीकेशन फ़ी कितनी ली जा रही है, तो इसमें दोस्तों S T S C and P W D के कैंडिडेट से यहाँ पे सौ रुपये की एप्लीकेशन फ़ी ली जा रही है and general O B C and E W S के कैंडिडेट से दोस्तों यहाँ पे आठ सौ पचास रुपये की एप्लीकेशन फ़ी ली जा रही है। चलिए दोस्तों इसमें आप देख लेते हैं कि इसमें कितने किस क्वालिफिकेशन के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे officer in grade B D R के लिए 60% अग्रेड मार्क्स ग्रेजुएशन के कैंडिडेट एंड साथ में यहाँ पे diploma and tenth qualified candidate इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। एंड इसमें officer in grade B D R के लिए यहाँ पे दोस्तों master degree in with minimum 55% aggregate marks के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसमें officer in grade B D S I M के लिए master degree with pass in statistic and mathematics statistic के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं इसमें एज लिमिट की, किस वैकेंसी में एज लिमिट कितनी ली जा रही है। तो दोस्तों इसमें मिनिमम 21 साल एंड मैक्सिमम 30 साल की एज लिमिट ली जा रही है। एंड दोस्तों इसमें रिलैक्सेबल एज गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से यहाँ पे दिया जाना है। चलिए दोस्तों अब देखते हैं इसमें एग्जाम पैटर्न की, किस वैकेंसी में एग्जाम पैटर्न कैसे रखा गया है। तो दोस्तों इसमें चार सब्जेक्ट के पेपर लिए जाएँगे, जिसमें से पहला है जनरल अवेयरनेस का। तो दोस्तों इसमें जनरल अवेयरनेस के 18 क्वेश्चन पूछे जाएँगे एंड इसमें 80 मार्क्स मैक्सिमम 18 मार्क्स रखे गए हैं। दोस्तों इसमें रीजनिंग के लिए 16 क्वेश्चन हैं एंड इंग्लिश लैंग्वेज के थर्टी एंड क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए यहाँ पे दोस्तों थर्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें तो दोस्तों इसमें टोटल टू हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे एंड इसमें टोटल टू हंड्रेड मार्क्स भी रखे गए हैं। एंड बात करें दोस्तों इसमें टाइमिंग की, तो इसमें दो घंटे का एग्ज़ाम लिया जाएगा। दोस्तों इसमें मेन एग्ज़ाम में टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एंड दोस्तों चलिए अब बात करते हैं इसमें सैलरी पैकेज की कि इसमें पर मंथ की सैलरी पैकेज कितना रखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे RBI grade B के लिए पैंतीस हज़ार एक सौ पचास रुपये की पर मंथ सैलरी पैकेज रखा गया है दोस्तों। एंड इसमें the exact RBI grade B के लिए सैलरी सड़सठ हज़ार नौ सौ तैंतीस रुपये की रखी गई है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching and listening.